Hey what's up traders, welcome back to the channel. तो दोस्तों आज का हमारा ये जो वीडियो है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है और काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है, बिकॉज आज आपको इस वीडियो से काफी चीजें सीखने को मिलने वाली है और इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है और डेफिनेटली वीडियो को लाइक भी करना है, बिकॉज एक वीडियो बनाने के लिए घंटों की रिसर्च करनी पड़ती है, काफी मेहनत लगती है, तब जाके जो फाइनल कंक्लूजन निकल के आता है कि आपको वीडियो में बताना क्या है वो आपको वीडियो में मिलता है। तो डेफिनेटली आपको वीडियो को लाइक करना है। और ये मेरा एक छोटा सा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको सारी अर्जेंट अपडेट्स वगैरह जो मार्केट से निकल के आती है, साथ ही कब किस कॉइन को बाय करना है, कब किस कॉइन में प्रॉफिट बुक करना है, ये सारी अपडेट्स जो होती है वो यहाँ पर आपको सबसे पहले देखने को मिल जाती है। तो डेफिनेटली जिन्होंने भी अब तक मेरे ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है, दो लिंक आपको मेरे यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे, उन लिंक्स के थ्रू आपको इस चैनल को ज्वाइन कर लेना है। अगर वो लिंक काम ना कर रहे हो तो यहां पर आप मेरा यूजर नेम देख सकते हो, I am Samjha Do Bhaiya मेरा यूजर नेम है, तो इस यूजर नेम को आपको सर्च करके ही ज्वाइन करना है। स्कैमर वाले में ज्वाइन मत हो जाना। 15.6 के अभी हमारे एक्टिव मेंबर्स है, ठीक है। आपको याद हो चार दिन पहले मैंने आपको ओजीएन, कीप, हार्मनी और सिलर पर नजर रखने को कही थी। सिलर ने तो लगभग 40% से भी ज्यादा का एक अच्छा खासा प्रॉफिट दिया है, हार्मनी ने भी काफी अच्छा खासा आपको प्रॉफिट दिया है। हार्मनी और जिलिका इन दो कॉइन के बारे में मैंने आपको डिटेल से बताया हुआ है। जो मेरे रेगुलर व्यूअर्स है उनको पता होगा कि ये एक ब्लॉकचेन प्रोजेक्ट है, दोनों ही ब्लॉकचेन प्रोजेक्ट से खुद की ब्लॉकचेन से, और ये जो लेयर टू सॉल्यूशंस होते हैं, शार्डिंग होती है, उन पे काम कर रहे हैं। ओजीएन और कीप इन दोनों के मैंने फ्यूचर्स के आपको कॉल दिए थे और इन दोनों के ही टारगेट, सारे टारगेट्स अचीव हुए हैं, तो इस बात पर भी लाइक होना चाहिए। और यहाँ पर सारी टाइम टू टाइम आपको अपडेट्स वगैरह मिलती रहती है, तो डेफिनेटली आपको इसको ज्वाइन करना है। पहले बात करते हैं हम bitcoin के बारे में। यहाँ पर आप देख सकते हो कि bitcoin अभी थोड़ा सा साइडवेज कंसोलिडेट हो रहा है और हमारे इस वाले लेवल को ब्रेकआउट करने की भी कोशिश कर रहा है। मैं आपको फिर से यही बताना चाहूंगा कि जब तक हम 52,500 के ऊपर है, वीकली क्लोजिंग हमें इसके ऊपर ही चाहिए। और एक चीज और आपको मैं बताना चाहूंगा कि ये जो हमारा थर्ड वॉलेट था, जो कि एक वेल का वॉलेट है, जिसके बारे में हमने पहले भी बात करी हुई है, इसने कल वापस से लगभग 1500 बीटीसी को सेल आउट किया था। यहां पर आप देख सकते हो आठ तारीख को इसने लगभग 1500 bitcoin को वापस से सेल किया था और सात तारीख को भी 1500 बीटीसी का सेल ऑफ किया था। साथ ही इसने पांच तारीख को इसने लगातार लगभग हम कह सकते हैं कि 6000 बीटीसी की सेलिंग करी है। तो इसका भी हमें जरूर से ध्यान रखना चाहिए। इसकी वजह से भी हमें मार्केट में थोड़ा सा अप एंड डाउन छोटे छोटे करेक्शन देखने को मिल रहे हैं। और दूसरी जो वेल से, दूसरे जो बड़े इन्वेस्टर से, रिटेल ट्रेडर से, ये जितना सेल ऑफ कर रहा है ये वॉलेट, उसके द्वारा सेल किए गए सारे बीटीसी को निगल रहे हैं बड़े इन्वेस्टर्स या फिर दूसरी वेल्स। और हमें पता ही है कि बीटीसी जो है पूरी तरीके से डिसेंट्रलाइज है। जब वेल्स के ग्रुप एक साथ सेल करते हैं तभी थोड़ा बहुत हमें डंप देखने को मिलता है और तभी हमें पंप भी देखने को मिलता है। एक अकेली वेल से इतना हमें असर देखने को नहीं मिलता, ठीक है। अब हम बात करते हैं पहले तो icp के बारे में। आप में से कुछ लोगों ने मुझे कमेंट करके बताया है कि भैया icp स्कैम है, icp के बारे में आप क्यों बता रहे हो, icp के जो फाउंडर्स वगैरह हैं उन्होंने हमारे साथ स्कैम किया है, रगपुल किया है, एक साथ उन्होंने अपने कॉइन्स को सेल किया था, जिसकी वजह से इसके ऑल टाइम हाई पे जब प्राइस थी वहां से हमें इतना बड़ा क्रैश देखने को मिला।
अगर आप इसके बारे में रिसर्च करोगे icp के बारे में, सबसे पहले तो हम बात करते हैं इसके टोटल सप्लाई और टोकोनॉमिक्स की। यहां पर आप देख सकते हो सीधे सीधे साफ साफ लिखा है कि जो सीड डोनेशन थी जो 24% की थी, सीड डोनेशन मतलब जो अर्ली investors थे, जो वेंचर कैपिटलिस्ट फर्म थी, उनको इस फाउंडेशन ने 24% दिया था। और अगर हम टीम मेंबर्स के बारे में बात करें तो 18% टीम मेंबर्स के पास है, बाकी अलग-अलग में डिस्ट्रीब्यूट है, जैसे डिफिनेटिव फाउंडर्स, डिफिनेटिव फाउंडेशन के पास में 23% है, इसके अलावा इंटरनेट कंप्यूटर एसोसिएशन के पास में 4.24% है। इसके अलावा अगर आप विकीपीडिया में जाओगे और इसके बारे में रिसर्च करोगे तो यहां पर साफ-साफ लिखा है, जैसा आप देख सकते हो कि डिफिनिटी फाउंडेशन ने 2018 में अलग-अलग वेंचर कैपिटलिस्ट फर्म से फंडिंग उठाई थी। यहां पर आप देख सकते हो डिफिनिटी राइज 61 मिलियन फ्रॉम, ये एक वेंचर कैपिटलिस्ट फर्म है, इसके अलावा ये भी एक वेंचर कैपिटलिस्ट फर्म है, इससे सिक्सटी, अ, 61 मिलियन की फंडिंग उठाई थी। इसके अलावा 102 मिलियन की फंडिंग फिर वापस से इन्होंने उठाई थी 2018 में ही। यहां पर आप देख सकते हो 2018 में ही 29 अगस्त 2018 में इनकी प्री सेलिंग भी हो गई थी। और ये कोई अभी का प्रोजेक्ट नहीं है, काफी पहले इसकी शुरुआत हुई थी। विकीपीडिया पे अगर आप जाओगे तो 2016 में इसकी फॉर्मेशन बताई गई है, लेकिन 2013 से ही इसके ऊपर काम करना, काम होना शुरू हो गया था। इनके जो फाउंडर्स वगैरह है, फाउंडर्स भी कोई एक दो फाउंडर्स नहीं है, फाउंडर्स की पूरी टीम बैठी हुई है। इनकी वेबसाइट पर आप जाओगे तो लगभग 200 प्लस इनके टीम मेंबर्स है। और जो मेन, अ, फाउंडर है, जो चीफ साइंटिस्ट है, वो है डोमिनिक विलियम्स। अभी इनके बारे में भी हम बात करेंगे। अब जो इंपॉर्टेंट बात है जो कि हमारे मतलब की है, जो हमें जानना चाहिए, वो ये है कि icp में इतना बड़ा क्रैश क्यों आया। जैसा मैंने आपको बताया कि 2018 में इसकी प्री सेलिंग हुई थी, 2018 में ही इन्होंने वेंचर कैपिटलिस्ट फर्म से फंडिंग उठाई थी। तो इन दोनों ही लोगों के पास में, यानी कि वीसीज के पास में और प्री सेलर्स के पास में एक बड़ी क्वांटिटी पहले से थी। और जब एक साथ इसकी लिस्टिंग हुई थी अलग-अलग एक्सचेंजों पे 10 मई को, बाइनेंस पर, होबी पे, ओकेएक्स पे, तब क्या हुआ था, इसकी जो प्राइस थी काफी ज्यादा बढ़ गई थी और इसकी जो हाइप थी वो भी काफी ज्यादा फैल गई थी कि भैया ये इंटरनेट में ही काफी बड़ा रिवोल्यूशन लाना चाह रहे हैं, इंटरनेट को ही ब्लॉकचेन पर लाना चाह रहे हैं। तो एक बड़ी हाइप आ गई थी, जिसकी वजह से जो अर्ली investors थे उन्होंने अपना सेल आउट, अ, सेल किया था टोकन्स वगैरह को, जिसकी वजह से एक बड़ा क्रैश हमें देखने को मिला। और क्यों ना करे भाई, उनको लगभग 1000% का, 1000 गुना का प्रॉफिट हो रहा है, तो वो क्यों नहीं सेल करेंगे, इसलिए उन्होंने सेल किया और एक अचानक से ही बड़ा क्रैश हमें देखने को मिला। साथ ही इस रिपोर्ट को भी आप देख सकते हो, जो इनके मेन फाउंडर है, जैसे मैंने आपको बताया कि जो डोमिनिक विलियम्स है, जो कि इनके मेन फाउंडर है, उन्होंने आगे आके खुद बोला है कि जो रग पुल के एलिगेशन हमारे पे लगाए जा रहे हैं। रग पुल बेसिकली क्या होता है, ये टर्म होता है क्रिप्टो करेंसी में कि कोई जो फाउंडर्स होते हैं, जो कोई प्रोजेक्ट्स होते हैं, जो कि बड़े-बड़े सपने दिखाते हैं कि हमारा प्रोजेक्ट ये कर देगा, ये इवोल्यूशन ला देगा, और फिर वो करता कुछ नहीं है। जो investors होते हैं, जो रिटेल ट्रेडर्स होते हैं, उनका वो पैसा खा जाते हैं और भाग जाते हैं। तो उनके लिए टर्म्स लिया जाता है रग पुल। तो रग पुल के जो एलिगेशन लगाए जा रहे हैं icp पर, उसके लिए जो, अ, फाउंडर है उन्होंने खुद कहा है कि भैया जो अर्ली investors है उन्होंने शॉर्टिंग करी थी icp पे, icp में, इसलिए इतना बड़ा हमें क्रैश देखने को मिला था। तो मतलब की बात हमारी ये है कि icp not a scam, तो इसको आप स्कैम नहीं बोल सकते। हालांकि ये जरूर कह सकते हैं कि इसकी जो प्राइस है ऑल टाइम हाई के पास बहुत ज़्यादा मुश्किल से आएगी। और इनका आप रोड मैप देखोगे तो रोड मैप तो काफ़ी बड़ा रोड मैप है, 20 सालों का इनका रोड मैप है, जैसा मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। तो ये भी एक काफ़ी बड़ी बात है कि इनका जो रोड मैप है इतना बड़ा है और काफ़ी बड़ी अभी ये प्रॉब्लम पर काम कर रहे हैं। अभी करंट की बात करें प्राइस के ऊपर तो ये हमारे इस वाले जोन से वापस से रिजेक्शन पाया है, जैसा मैं कल आपको बता रहा था। इस व्हाइट लाइन का हमें एक ब्रेकआउट देखने को मिल जाता है। ये जो लेवल है जो कि है 54 का, अगर इसका ब्रेकआउट हमें देखने को मिलता है, इस पर एक कंफर्मेशन मिलता है, तो हमारा जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा 62 का, देन हमारा जो दूसरा टारगेट होगा वो होगा 74 का। तो इसको लेकर आप इतना टेंशन मत लो कि यार ये एक स्कैम है, हमारा पैसा लेके भग जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। शॉर्ट टर्म में आपको ये अच्छा प्रॉफिट देगा और लॉन्ग टर्म में भी आपको एक प्रॉफिट देके जाएगा। लेकिन ये जरूरी है कि जब भी आपको एक अच्छा प्रॉफिट मिलता है तो प्रॉफिट बुक आपको जरूर से करना है। ऐसा नहीं कि यार लॉन्ग टर्म में चलेंगे, साल भर हो गया आपको लगभग आपको हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट का प्रॉफिट मिल गया, 500% का प्रॉफिट मिल गया, तब भी आप इसमें प्रॉफिट बुक नहीं कर रहे हो, तो वो सही बात नहीं रहेगी। प्रॉफिट बुक करना जरूरी होता है, थोड़ा थोड़ा आपको प्रॉफिट बुक करना चाहिए, ठीक है। मेरे अकॉर्डिंग तो अगर मुझे 500 600 का प्रॉफिट मिल रहा है। दूसरा जो कॉइन है हमारा वो है Shiba Inu. Shiba Inu के बारे में हम पिछले दो दिनों से बात कर रहे हैं। आपको याद हो मैंने पिछले दो दिनों में आपको यही बताया है कि यहाँ से मैं अभी एक करेक्शन की देख रहा हूँ, यहाँ से मुझे करेक्शन मिले और हमारा जो ये वाला जोन है जिसके बारे में मैंने आपको कल भी बताया था कि यहाँ से एक हमें करेक्शन मिलेगा और हमारे इस जोन में प्राइस देखने को मिल सकती है। यहाँ पर एक बाइंग बन रही है और यहाँ पर अगर आप बाइंग करते हो तो यहाँ से अगेन हमें पंप देखने को मिलेगा और इस लेवल पर अगेन आपको प्राइस देखने को मिलेगी। कल हम इसी के बारे में डिस्कस कर रहे थे और एग्जैक्ट आप देख सकते हो कि इसी जोन में आया, इसी लेवल से आया और लगभग लगभग इसने यहां पर आप देख सकते हो कि 36% का आपको प्रॉफिट दिया है एक ही दिन के अंदर। तो कल जिन्होंने भी वीडियो देखा होगा और इस बाइंग जोन में कल बाय करा होगा, हमारे इस एग्जैक्ट लेवल से 36% का उनको प्रॉफिट हुआ होगा एक ही दिन के अंदर। इसके अलावा अगर हम इसकी न्यूज अपडेट के बारे में बात करें तो देखो ये अपने डेवलपमेंट पे अभी काफी ध्यान दे रहे हैं। पहले जब ये लॉन्च हुआ था तब ये बिल्कुल ही एक मीम कॉइन था और इसका कोई भी डेवलपमेंट नहीं हुआ था, ना ही इससे जुड़ी हुई हमें कोई अपडेट्स वगैरह इतनी बड़ी देखने को मिलती थी। काफी हाइप थी, लेकिन हाइप इस वजह से थी कि भाई ये डॉज किलर है, ठीक है, डॉज से भी इसकी ज्यादा प्राइस हमें देखने को मिल सकती है, लेकिन कोई डेवलपमेंट नहीं हो रहा था। मैं भी थोड़ा नेगेटिव था इसके बारे में, लेकिन मैंने आपको यह भी बताया था कि मैंने इसमें इन्वेस्ट किया है, मैं इन्वेस्टर हूं और मैंने खुद ने भी इसमें इन्वेस्ट किया हुआ है, लेकिन इतना डेवलपमेंट तब नहीं हो रहा था। लेकिन जो सच बात थी मैंने वो भी आपको बताई थी। और अभी आप देख सकते हो कि ये अपने डेवलपमेंट पे ध्यान दे रहे हैं और अभी आप इससे पेमेंट करोगे तो जो टोकन है वो बर्न होंगे, तो ये भी अच्छी बात है। साथ ही सात लाख बीस हजार इसके टोटल होल्डर्स हो चुके हैं, यानी कि इतनी बड़ी कम्युनिटी अब ये बन चुकी है और इनके ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पे भी वन मिलियन से ज़्यादा के फॉलोवर है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। ये अपने डेवलपमेंट पे ध्यान दे रहे हैं और जब ये जैसा रहेगा तब मैं आपको वैसे ही अपडेट दूंगा, ये भी सही बात है। और अभी के लिए मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि भैया देखो, अगर आपको लगभग पाँच सौ छह सौ परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है मेरे अकॉर्डिंग जितना मेरा एक्सपीरियंस है आपको प्रॉफिट बुक करना जरूरी है। सारा निकालने के लिए नहीं बोल रहा हूं मैं, ये जरूर है कि जितना आपको मिल रहा है लगभग आपको 20 टू 25% का प्रॉफिट बुक करना जरूरी है, बिकॉज कल कुछ भी हो सकता है। जितना भी आपको प्रॉफिट मिल रहा है उसमें आप थोड़ा सा प्रॉफिट बुक करें। और लॉन्ग टर्म के लिए जिनको भी होल्ड करना है 2022, 23, 25 तक के लिए, वो आप 50 या 70% तक रख सकते हो। लेकिन अगर आपको अभी निकालने के लिए नहीं बोल रहा हूं, मेरा अभी का जो टारगेट है मैं आपको बता देता हूं, जस्ट अ मिनट, ये 1 आवर का चार्ट है, मैं इसको 1 डे पे कर देता हूं जिससे कि क्लियर हो जाएगी और भी चीजें। मैं इसको इस वाले पॉइंट पर, ये हमारा जो लेवल है जो कि है जीरो हटा देना 3778, इस वाले लेवल को आप जरूर से ध्यान रखना। इस वाले लेवल पे मैं इसको सेल आउट करने की सोचूंगा शॉर्ट टर्म में, ठीक है। अब मैंने इसमें थोड़ा सा और बाई किया था इस वाले बाइंग जोन में, क्योंकि यहाँ से मुझे काफ़ी अच्छा बाइंग सिग्नल मिल रहा था। तो अभी मेरा जो टारगेट है वो ये है, मैं आपको बता देता हूँ ये वाला, ठीक है, जो कि है 3778 का, तो यहाँ पर मैं शॉर्ट करूंगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हमने बात करी Shiba Inu और icp के बारे में। इसके अलावा हम बात करते हैं अभी मैटिक के बारे में। मैटिक की अपडेट भी मैं आपको दे देता हूँ। मैटिक ने भी लगभग टेन परसेंट का एक अच्छा खासा पंप दिखाया है, टेन परसेंट का एक अच्छा खासा प्रॉफिट दिया है। और आपको याद हो हम इसके बारे में बात कर रहे थे फॉलिंग वेज चैनल में। अभी ये चल रहा है, हमारा जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा लगभग एक सौ पंद्रह रुपये के तकरीबन, लेकिन इसके पहले का जो माइनर एक लेवल है वो यहाँ पर है, इस वाले लेवल पे बन रहा है जो कि था एक सौ पाँच रुपये के तकरीबन। इसकी जो प्राइस थी लगभग एक सौ नौ रुपये तक गई थी, तो एक सौ नौ रुपये के पास में जाकर ये अभी थोड़ा सा करेक्शन ले रहा है। लेकिन मैटिक का आप जरूर से ध्यान रखना, इसका ये जो टारगेट है एक सौ पंद्रह रुपये का, ये जल्दी और इसके बाद में एक सौ अट्ठाईस रुपये तक आपको ये देखने को मिलेगा। मैटिक को लेकर मैं अभी भी बुलिश हूँ। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इसमें एक बड़ा मूव अभी आना बाकी है। तो आज के इस वीडियो में हमने बात करी मैटिक, Shiba Inu और icp के बारे में और बीटीसी के बारे में। तो अगर आपको इस वीडियो से आज कुछ नॉलेज मिली हो, वैल्यू मिली हो, तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना है और चैनल आपके काम का है तो चैनल को भी डेफिनेटली सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।